बात करें 9 सितंबर की तो आज ही के दिन 1912 में पहली बार पेपर करेंसी इशू की गई थी बैंक ऑफ़ बंगाल के द्वारा, जो कि अंग्रेज़ों के द्वारा स्थापित किया गया था। कुछ समय बाद इन नोटों को पर्किन्स हेल्थ एंड कंपनी, जो कि इंग्लैंड में स्थित थी, वो प्रिंट करने लगी थी। उस समय पर 10 से लेकर एक हज़ार रुपए तक की नोट्स प्रिंट करी गई थी। इसके अलावा 9 सितंबर 1948 को नॉर्थ कोरिया अपना इंडिपेंडेंस डे मानता है और इसी दिन को वो लोग रिपब्लिक डे की तरह भी मनाते हैं। अब नॉर्थ कोरिया का ऑफिशियल नाम Democratic People's Republic of Korea है, जो कि काफ़ी कन्वीनियंट है वहाँ की सिचुएशंस को देखते हुए। इसके अलावा 1991 में आज ही के दिन तजिकिस्तान यूएसएसआर से अलग हुआ था। तजिकिस्तान की राजधानी है दुशानबे और नॉर्थ कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग। तो आप इन दोनों चीज़ों को याद रखिएगा। इसके अलावा एक और चीज़ जान लीजिए कि Tajikistan is a member of Shanghai Cooperation Organisation, जिसका पार्ट इंडिया, पाकिस्तान, चाइना और रशिया भी हैं। अब 9 सितंबर 1850 को भारतेंदु हरीशचंद्र का जन्म हुआ था। इनको father of modern Hindi literature माना जाता है। ये एक हिंदू ट्रेडिशनलिस्ट राइटर थे, जो कि आम आदमी से जुड़ी समस्याओं के बारे में लिखते थे। इसके साथ साथ he was one of the first people to demand ban on cow slaughter. 1983 में Ministry of Information and Broadcasting ने भारतेंदु हरिश्चंद्र अवार्ड्स की घोषणा की थी, जो कि हिंदी मास कम्युनिकेशन के लिए दिया जाता है। ये तीन इनके बहुत ही फ़ेमस वर्क्स हैं और इसमें से अंधेर नगरी पर एक मूवी भी बन चुकी है। इन तीनों वर्क्स को आप याद रखिएगा। इसके अलावा इन्होंने काफ़ी बुक्स को ट्रांसलेट भी किया था, जिसमें से विशाख दत्त की मुद्रा राक्षस भी है। यहाँ तक कि इन्होंने शेक्सपियर की मर्चेंट ऑफ़ वेनिस को भी ट्रांसलेट किया था और उसको दुर्लभ बंधु नाम दिया था। और आज भी इनके ट्रांसलेटेड वर्क्स की लिस्ट पूरी नहीं हो पाई है। इसके बाद 1872 में सरला देवी चौधरानी का जन्म हुआ था, जिन्होंने भारत की पहली वुमेन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की थी, जिसका नाम था भारत स्त्री महामंडल, और ये इलाहाबाद में स्थापित की गई थी 1910 में फॉर प्रमोटिंग फीमेल एजुकेशन। और देखिए, ये टैगोर फैमिली से भी जुड़ी हुई थी, क्योंकि इनकी माताजी देवेंद्र नाथ टैगोर की बेटी थी।
1896 में श्यामलाल गुप्ता जी का जन्म हुआ था और ये भी एक साहित्यकार थे जो कि प्रसाद नाम से अपनी रचनाएँ लिखते थे। और भारत का जो फ्लैग सॉन्ग है, झंडा ऊँचा रहे हमारा, वो इन्होंने ही लिखा था। और इंडिपेंडेंस डे और रिपब्लिक डे की फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी में यही गाना चलाया जाता है। इसके अलावा 1974 में कैप्टन विक्रम बत्रा का जन्म हुआ था, जो कि एक बहुत ही माने जाने कारगिल वॉर हीरो हैं और इनको परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था for laying down his life during the war. अब Deaths की बात करें तो 1947 में आनंद कुमार स्वामी की डेथ हुई थी। ये एक सिलोनीज तमिल मेटाफिजिशियन थे। इसका मतलब ये है कि इनका जन्म श्रीलंका में हुआ था, लेकिन ये एथनिकली तमिल थे और इन्होंने वेस्टर्न वर्ल्ड को इंडियन कल्चर और इंडियन आर्ट का इंटरप्रिटेशन सिखाया था। इसके अलावा फिलॉसफी में he was one of the founders of traditionalist school या फिर पेरेनियल फिलॉसफी, जिसका ये मानना था कि दुनिया का हर एक रिलीजन यूनिवर्सल ट्रुथ पे बेस्ड है और पेरेनियल फिलॉसफी को सेक्युलरिज्म का ऑल्टरनेटिव बताया गया था। इन्होंने काफ़ी सारी बुक्स लिखी थी, लेकिन दी डांस ऑफ़ शिवा काफ़ी फ़ेमस हुई थी। इसके अलावा आज ही के दिन 2012 में वर्गीस कुरियन जी की मृत्यु हो गई थी, जिनको father of white revolution in India बोला जाता है। और इनका बहुत ही बड़ा योगदान था भारत की डेयरी इंडस्ट्री को सेल्फ सस्टेनेबल बनाने के लिए। इनको काफ़ी सारे अवार्ड मिले थे और इन्होंने ही नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना की थी 16 जुलाई 1965 को।